नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम क्लास नौवीं के पाठ नंबर चार GEOGRAPHY में से लेसन है जलवायु के अभ्यास के प्रश्न उत्तर करेंगे। ये सभी प्रश्न उत्तर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा लाभकारी हैं और हमने कोशिश की है कि पाठ के सभी जो पहलू और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको डिटेल में आपको समझा सकें। और इसी लेसन के आगे हम एक छोटी सी वीडियो बनाएंगे जिसमें हम जितने भी मैक्सिमम वस्तुनिष्ठ प्रश्न बना सकते हैं वो भी आपके लिए लेकर आएंगे। तो सबसे पहले अब हम अभ्यास के प्रश्न उत्तरों को डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले है, नीचे दिए गए स्थानों में से किस स्थान पर विश्व में सबसे अधिक वर्षा होती है? तो इसका सही आंसर है, जो कि ऑप्शन है वो है सिलचर या फिर चिरापुंजी, मासिनराम और गुवाहाटी। इनमें से जो सही आंसर है वो है मासिनराम। मासिनराम जो है एक ऐसी जगह है मेघालय के अंदर चिरापुंजी के पास, जहाँ पर विश्व की सबसे अधिक बारिश होती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ग्रीष्म ऋतु में उत्तरी मैदानों में बहने वाली पवन को क्या कहा जाता है? निम्नलिखित में से ऑप्शंस हैं काल बैसाखी, व्यापारिक पवनें, लू या इनमें से कोई नहीं। चारों में से बताना है हमें, सही आंसर है लू। जो लू है उसे सिर्फ यही नहीं कहेंगे उत्तरी मैदानों में बहने वाली पवनें, बल्कि ये लोकल विंड्स भी कहलाती हैं, स्थानीय पवनें। उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन कौन सा कारण भारत में उत्तर पश्चिमी भाग में, उत्तर पश्चिम मतलब पंजाब, हरियाणा या फिर पाकिस्तान के साथ लगता है एरिया, जिसमें शीत ऋतु से होने वाली वर्षा के लिए उत्तरदायी है? चक्रवर्ती अवदाब, पश्चिमी विक्षोभ, मानसून की वापसी या फिर दक्षिण पश्चिम मानसून। इसका सही आंसर है पश्चिमी विक्षाभ विक्षोभ। यही एक बहुत बड़ा कारण है कि हम देखते हैं हमारे पंजाब हरियाणा में सर्दियों में अच्छी खासी बारिश होती है और ये बारिश जो है गेहूं की फसल को उत्पादन को बढ़ाने में बहुत बहुत ज़्यादा सहायक होती है। इसके बाद है हमारा next question, question number four. Bharat में मानसून का आगमन निम्नलिखित में से कब होता है? आगमन मतलब आना कब होता है? मई के प्रारंभ में या फिर जून या फिर जुलाई या अगस्त के प्रारंभ में। इसका सही आंसर है जून के प्रारंभ में। ये वो समय होता है जब मानसूनी पवनें जो होती हैं वो दो जगह अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से उठती हैं और वो जून के मंथ में स्टार्टिंग में जब जून शुरू होता है तब वो उठती हैं। कभी कभार दो चार दिन का हेर फेर हो जाता है, परंतु फिर भी वो जून का प्रारंभ ही होता है। उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सी भारत में शीत ऋतु की विशेषता है? शीत ऋतु का मतलब जो ठंड का मौसम होता है उसकी विशेषता। गर्म दिन और गर्म रातें, गर्म दिन और ठंडी रातें, ठंडा दिन व ठंडी रातें, या फिर ठंडा दिन व गर्म रातें। तो यहाँ जो सही आंसर है वो है गर्म दिन व ठंडी रातें। दिन गर्म होते हैं परंतु रात जो होती है वो बहुत ठंडी होती है और कई बार तो असहनीय भी हो जाती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं? अक्षांश, ऊंचाई, वायुदाब व पवन तंत्र, समुद्र से दूरी, ऊंचा वच। ये ऐसे कारक हैं जो भारत की जलवायु को प्रभावित करते हैं, क्योंकि भारत की जलवायु जो है वो विविधताओं से पूर्ण है। कहीं पर जो है, जैसे कि हम बम्बई में लेंगे, वहाँ का जो जलवायु है वो मॉडरेट है, मतलब ना ज़्यादा ठंडी ना ही ज़्यादा गर्म। जबकि अगर हम लद्दाख की बात करें वहाँ पर बहुत ठंड होती है। पंजाब हरियाणा की बात करें, महाराष्ट्र की, मध्य प्रदेश की बात करें, तो ये ऐसी जगहें हैं जहाँ पर एक्सट्रीम तापमान या एक्सट्रीम टेम्परेचर देखने को मिल जाता है, अर्थात सर्दियों में बहुत सर्दी और गर्मियों में बहुत गर्मी। तो इसीलिए पाँच पॉइंट्स आपको अच्छी तरह से याद करने हैं, ये दो मार्क्स के क्वेश्चन में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट है, भारत में मानसूनी प्रकार की जलवायु क्यों है? क्योंकि भारत में जो वर्षा है वो मानसूनी पवनों से होती है और भारत की जलवायु पर मानसून पवनों का गहरा प्रभाव है। यानी कि हम देखिए भारत में, भारत में हर जो कृषि है उसकी रीढ़ क्या है? वर्षा। और वर्षा किस पर प्रभावित करती है, ये किस पर आधारित होती है? मानसूनी पवनों पर। उसकी मतलब जैसे भी मानसूनी पवनें चलेंगी वो ही हमारी वर्षा का कारक बनेगी। और भारत की जो जलवायु है उस पर मानसूनी पवनों का बहुत गहरा प्रभाव है, अतः हम भारत की जलवायु को मानसूनी जलवायु कह सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस भाग में दैनिक तापमान अधिक होता है और क्यों? भारत के थार मरुस्थल का दैनिक तापमान सबसे अधिक होता है। इतना बात लिखने से भी आधा मार्क्स बन जाता है। उसके बाद है, इसका कारण है वहाँ पर दूर दूर तक फैला रेत। रेत जल्दी गर्म हो जाता है, इसीलिए दैनिक तापमान भी अधिक होता है। इवन के अड़तालीस, उनचास, पचास डिग्री सेल्सियस तक भी कई बार पहुँच जाता है। उसके बाद है, किन पवनों के कारण मालाबार तट पर वर्षा होती है? तो इसका सही आंसर है दक्षिण पश्चिम मानसून पवनों के कारण। दक्षिण पश्चिम मानसून पवनों के कारण मालाबार तट पर जो वर्षा होती है उसका मेन रीजन है। उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
क्योंकि जो जेट धाराएं क्या हैं और वह किस प्रकार जलवायु को प्रभावित करता है। तो आपको एक लाइन तो अभी याद कर लेनी है कि जो जेट धाराएं हैं यही सारे देश में मानसून पवनों का प्रसार करती हैं। मतलब हम देखते हैं कि जब मानसून आता है पूरे देश में आता है और उसकी वर्षा से ही सारे देश की कृषि की रीढ़ और अर्थव्यवस्था जो है मजबूत होती है। लेकिन जो ये मानसून का प्रसार पूरे देश के अंदर होता है वो कौन करता है? जेट धाराएं। अब इसका अर्थ करते हैं। क्षोभ मंडल में बहुत अत्यधिक ऊंचाई पर, क्षोभ मंडल जो है हमारे पर्यावरण के ऊपर है, इसमें बहुत ही ऊंचाई पर एक संकरी पट्टी, संकरी का मतलब होता है तंग, नैरो टाइप की एक पट्टी है जिस पर तेज गति से हवाएं चलती हैं। बस इन्हीं हवाओं को जेट धाराएं कहा जाता है। जेट धाराएं उन हवाओं को कहा जाता है जो क्षोभ मंडल में एक संकरी पट्टी में चलती हैं। और इनकी गति गर्मी में, जब गर्मी का मौसम होता है तब इनकी रफ्तार 110 किलोमीटर प्रति घंटा होती है, मतलब गाड़ी की स्पीड से चलती हैं ये। और उसके बाद है सर्दियों में तो ये बहुत ही तेज़ चलती हैं, एक सौ चौरासी किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलती हैं। सोचिए मतलब कितनी ज़्यादा स्पीड होगी इसकी। और भारत में जल धाराएं ग्रीष्म ऋतु को छोड़कर पूरा वर्ष जो है हिमालय में दक्षिण में प्रभावित होती हैं, हिमालय में तो जो दक्षिण भाग है उसमें। और इस पश्चिम प्रवाह के कारण देश के उत्तर और उत्तर पश्चिमी भागों में पश्चिमी चक्रवात विक्षोभ आते हैं और यह अतः ये पवनें सारे देश में मानसून का प्रसार करती हैं। अगर आपको इजी लैंग्वेज में भी याद करना हो तो सबसे पहले आप इसका मीनिंग याद कीजिए, फिर ये बताइए कि गर्मियों में इसकी स्पीड क्या है, सर्दियों में क्या है। और इसको बिल्कुल ही सिंपल करना हो तो आप कह सकते हैं कि ये पवनें सारे देश में मानसून का प्रसार करती हैं, मानसून को पूरे देश में फैलने में सहायता करती हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानसून को प्रभावित करें और मानसून में विराम, यानी कि दो हैं, एक मानसून क्या है और दूसरा है मानसून में विराम। इन दोनों के मीनिंग हमें जानने होंगे। मानसून शब्द अरबी भाषा के मौसम शब्द से लिया गया है। यहाँ पर देखिए मानसून कौन सी भाषा से लिया गया? अरबी। उसका अर्थ शब्द कौन सा है? मौसम। और मौसम का अर्थ क्या होता है? मौसम। ऋतुओं के अनुसार अपनी दिशा में परिवर्तन करने वाली पवनें मानसून कहलाती हैं, यानी कि वो पवनें जो ऋतुओं के अनुसार अपनी दिशा बदल लेती हैं। ऋतुओं के अनुसार गर्मियों में, सर्दियों में मानसून या मानसून का आगमन या मानसून की वापसी, उसके हिसाब से जो अपनी पवनें चेंज करती हैं उन्हें मानसून कहा जाता है। मानसून का विराम, देखिए जब मानसूनी वर्षा हो रही है और वो कुछ दिनों तक रुकी रहती है और उसमें वर्षा नहीं होती, लेकिन फिर कुछ दिनों बाद फिर वही मानसूनी पवनें फिर से वैसे ही बारिश करती हैं, तो जो बीच में ये वर्षा रहित अंतराल आया था बस उसे ही हम मानसूनी विराम कहते हैं। ऐसा होता है वायु दाब की भिन्नता के कारण। जब वायु दाब की भिन्नता के कारण मानसून में बीच बीच में रुकावट आती है। उसके बाद है, मानसून को एक सूत्र में बांधने वाला क्यों समझा जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नंबर एक, मानसून से ही सारे देश में वर्षा होती है, इसलिए अपने आप में ये बहुत इंपॉर्टेंट है और सारे देश को एक सूत्र में बांधता है। दूसरा है, भारत में भूदृश्य और सभी जीव जंतु, वनस्पति सब कुछ जो है मानसून से ही प्रभावित होते हैं। भारत में मनाए जाने वाले सभी त्यौहार भी मानसून के ही चारों ओर घूमते हैं। जितने त्यौहार हैं देखिए आप, ओणम है, वैसाखी है, बहुत सारे त्यौहार हैं जो मानसून के आगमन से या मानसून से रिलेटेड होते हैं। उसके बाद है भारत तीज का त्यौहार, वो तो बहुत स्पेशल ही मानसून के आगमन और उसके बीच में मनाया जाता है। भारत के किसान अपनी कृषि के कार्य भी मानसून के आगमन के अनुसार ही करते हैं। इसलिए मानसून एक ऐसा कारक है जो भारत के अंदर अनेक विविधताओं को एकता के सूत्र में पिरो देता है। इसलिए मानसून को एक सूत्र में बांधने वाला, एक धागे में बांधने वाला कहा जाता है। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर भारत में पूरब से पश्चिम की ओर वर्षा की मात्रा क्यों घटती जाती है? ये बहुत ध्यान लगाकर सुनने वाला क्वेश्चन है। गर्मियों में मानसून पवनें बंगाल की खाड़ी और अरब सागर दो जगह से उठती हैं। बंगाल की खाड़ी से चलने वाली पवनें ब्रह्मपुत्र घाटी और असम की पहाड़ियों में बहुत ज़्यादा बारिश करती हैं, परंतु जब ये ऊपर उठती हुई हिमालय तक पहुंचती हैं तो हिमालय से टकराकर ये पवनें गंगा की घाटी के साथ, जो गंगा की घाटी के साथ ऊपर ऊपर की ओर बढ़ती हैं और पश्चिम की ओर जाती हैं, यानी कि ये हिमालय पर्वत से टकराई, उसके बाद गंगा की घाटी के साथ साथ आगे बढ़ रही हैं। कहाँ जा रही हैं? पश्चिम की ओर। पश्चिम का मतलब है पाकिस्तान की ओर। तब इनमें जल कणों की मात्रा कम हो जाती है और इसीलिए वर्षा की मात्रा भी कम होती है। जब पवनों के अंदर जल कम होगा तो नेचुरली बारिश भी कम होगी। एक बार फिर से समझते हैं, देखिए पवनें दो जगह से उठती हैं, बंगाल की खाड़ी और अरब सागर से। जो बंगाल की खाड़ी से उठती हैं, पहले वह ब्रह्मपुत्र की घाटी और असम से होकर गुजरती हैं और खूब वर्षा करती हैं। फिर ये हिमालय पर्वत से टकराती हैं और गंगा की घाटी के साथ साथ बढ़ते हुए पश्चिम की ओर जाती हैं। जब ये इतना लंबा सफ़र तय कर जाती हैं और हिमालय पर्वत से टकरा जाती हैं तो वहीं पर काफ़ी बारिश होने के बाद जब ये पश्चिम की ओर जाती हैं तो इनमें जल कणों की मात्रा कम हो जाती है। देखिए, ये सबसे बड़ी बात है कि उत्तर भारत में पूरब से पश्चिम की ओर वर्षा की मात्रा क्यों घटती है, क्योंकि जब वो पूरब से पश्चिम की ओर जा रही होती हैं तो उसमें जल कणों की मात्रा कम होती जाती है, इसलिए वर्षा की मात्रा भी कम हो जाती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, भारतीय उपमहाद्वीप में वायु की दिशा में मौसमी परिवर्तन क्यों होता है? उत्तर पश्चिमी भारत में कम दबाव क्षेत्र और दक्षिणी भाग में उच्च वायु दाब क्षेत्र का होना, ये मतलब मौसमी परिवर्तन के लिए इम्पोर्टेंट है। उत्तर पश्चिमी जहाँ पंजाब हरियाणा है, वहाँ पर उत्तर पश्चिमी भारत में कम दबाव क्षेत्र और दक्षिणी भाग में उच्च वायु दाब क्षेत्र, तो इस वजह से भारतीय उपमहाद्वीप में वायु की दिशा में मौसमी परिवर्तन होते हैं। जहाँ पर कम दबा दबाव वाला क्षेत्र है वहाँ पर ठंड और गर्मी ज़्यादा पड़ जाते हैं। भारत का तीन ओर से महासागर से घिरे होना भी इस बात का संकेत है कि मौसमी परिवर्तन होते हैं। उसके बाद है भारत के उत्तर पश्चिम में यूरेशिया और अफ्रीका में विशाल भूभाग का होना भी मौसमी परिवर्तन का एक बड़ा कारण बनता है। उसके बाद है भारत के अधिकतर वर्षा जो है वो कुछ ही महीनों में क्यों होती है? जैसे कि जून में आगमन हो गया, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, तो सितंबर तक बारिश हुई, कुछ ही महीने क्यों ज़्यादा होती है, उसके बाद लगभग बाकी महीने कम होती है। भारत में अधिकतर वर्षा मानसूनी पवनों के द्वारा होती है। ये पवनें ग्रीष्म ऋतु में चलती हैं और जून से सितंबर तक चार महीने चलती हैं। उसके बाद ये पवनें वापस आने लगती हैं, अतः भारत में केवल चार महीने ही अधिकतर वर्षा होती है। जो मानसूनी पवनें जून में उठी थी, सितंबर पंद्रह के बाद वापस आ जाती हैं समंदर की ओर और वो खाली होती हैं और तब वो बारिश नहीं करती हैं। उसके बाद है तमिलनाडु तट पर शीत ऋतु में बारिश होती है, कारण बताएं। शीत ऋतु में जब मानसूनी पवनें पीछे उठ आ रही होती हैं तो बंगाल की खाड़ी से जलकण उठा लेती हैं, यहाँ पर है जलकण, और तमिलनाडु के तट पर आते आते जलकणों से, अब बंगाल की खाड़ी से इन्होंने जलकण ले लिए, फिर तमिलनाडु आती हैं, तब ये जलकणों से भरी होती हैं और पूर्वी घाट से टकराकर ये खूब वर्षा करती हैं और इसीलिए सर्दियों में तमिलनाडु में बारिश होती है। उसके बाद है पूर्वी तट के डेल्टा वाले क्षेत्र में प्राय चक्रवात आते हैं, क्यों?
प्रतिवर्ष अक्टूबर और नवंबर में बंगाल की खाड़ी में निम्न वायुदाब की दिशाएँ बनती हैं। जब कम वायुदाब की पवनें आगे की ओर बढ़ती हैं तो अंडमान सागर में चक्रवात आते हैं। और ये चक्रवात जो है, चक्रवात का मतलब है कि जब हवा जो है वो गोल गोल घूमने लगे और पूर्वी तट को पार करके भारी वर्षा करते हैं और बहुत विनाशकारी रहते हैं। ये चक्रवात गोदावरी, कृष्णा, कावेरी के डेल्टाई भागों में आते हैं। आपको समझना होगा क्वेश्चन फिर से एक बार कि प्रतिवर्ष अक्टूबर और नवंबर में बंगाल की खाड़ी में निम्न दाब, वायु दाब की दशाएँ बनती हैं और जब ये ऐसी पवनें आगे की ओर बढ़ती हैं तो ये अंडमान सागर में पहुँचती हैं, जहाँ पर चक्रवात बनने शुरू हो जाते हैं। और ये चक्रवात जो है पूर्वी तट को पार करके फिर वर्षा करते हैं और विनाशकारी रहते हैं। ये चक्रवात गोदावरी, कृष्णा और कावेरी के डेल्टाई भागों में आते हैं। उसके बाद है राजस्थान, गुजरात के कुछ भाग और पश्चिमी घाट का वृष्टि छाया क्षेत्र। ये सूखा क्यों रह जाता है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये और इम्पोर्टेंट है। देखिए, राजस्थान में अरावली पर्वत जो है वो अरब सागर से उठने वाली मानसून पवनों के समांतर है, जिस वजह से वह मानसून पवनों को नहीं रोक पाता, ना ही पवनें उससे टकरा पाती हैं, इसीलिए राजस्थान जो है शुष्क रह जाता है। दूसरा, गुजरात में भी ऐसा कोई पर्वत नहीं है जो इन पवनों को रोक सके, इसलिए वो भी सूखा रहता है और औसतन से कम बारिश होती है। तीसरा, हमने बात की थी पश्चिमी घाट का वृष्टि छाया क्षेत्र। अरब सागर से उठने वाली पवनों की एक शाखा कोंकण तट पर भारी वर्षा करती है और जब ये पश्चिमी घाट को पार करती है तो इसमें जलकणों की मात्रा कम हो जाती है और इस वजह से पश्चिमी घाट वृष्टि छाया क्षेत्र में जो है कम वर्षा के कारण वो भी शुष्क रह जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की जलवायु अवस्था की क्षेत्रीय विविधताएँ। देखिए, हमारे यहाँ पर जलवायु है और मानसूनी जलवायु है, फिर भी बहुत सारे अंतर अलग अलग जगह देखने को मिलते हैं। कैसे? सबसे पहला है तापांतर। ताप मतलब तापमान में अंतर। भारत में दैनिक तापमान में अंतर पाया जाता है। जैसे थार मरुस्थल है, उसमें 50 डिग्री सेल्सियस तक तापमान हो जाता है, तो वहीं रात को गिरकर 15 डिग्री सेल्सियस रह जाता है। बताइए, एक ही जगह में दो अलग अलग तापमान का इतना बड़ा अंतर। उसके बाद है वार्षिक वर्षा में भी भिन्नता। मेघालय में 400 सेंटीमीटर वर्षा और लद्दाख में 10 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा, तो वर्षा के अंदर अंतर। तीसरा है भारत में अधिकांश भागों में वर्षा जून से सितंबर में होती है, परंतु तमिलनाडु में शीत ऋतु में होती है।
उसके बाद है, सर्दियों में भारत के उत्तरी भागों में वर्षा पश्चिमी विक्षोभ के कारण होती है, जबकि तमिलनाडु में वर्षा सर्दियों में ही होती है, परंतु चक्रवातों के कारण होती है। उसके बाद है, हिमालय में वर्षण जो है वो हिम के रूप में होता है और पूरे देश में जो वर्षण है वो वर्षा के रूप में होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि देखिए वर्षा के ही अलग-अलग रूप हो सकते हैं, जिसमें से हिमालय में जब वर्षण होता है वो हिम के रूप में, बर्फ के रूप में होता है, जबकि बाकी भागों में वर्षा के रूप में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानसून अभिक्रिया की व्याख्या करें। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको बहुत अच्छे से समझना है और बहुत ही अच्छे से याद करना है। फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आता है पेपर में ये। स्थल भाग जो है जल्दी गर्म और ठंडा होता है, अर्थात वायु दाब जो है निम्न होता है, जबकि समुद्री भाग जो है वो देर से गर्म और ठंडा होता है, इसलिए वहाँ वायु दाब क्षेत्र उच्च होता है। एक बात आपको यहाँ पर समझनी होगी कि यदि वायु दाब उच्च है, इसका मतलब वहाँ पर ठंड कम होती है, और यदि वायु दाब निम्न है तो वहाँ पर गर्मी और ठंड का जल्दी असर होता है। दूसरा पॉइंट है, ग्रीष्म ऋतु में उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र की स्थिति गंगा के मैदान की तरफ हो जाती है और वहाँ पर भी निम्न वायु दाब का क्षेत्र बनता है। तीसरा है, ग्रीष्म ऋतु में हिमालय के ऊपर उत्तर पश्चिमी जेट धाराओं का और भारतीय प्रायद्वीप के ऊपर उष्णकटिबंधीय पूर्वी जेट धाराओं का प्रभाव होता है। दो प्रकार की जेट धाराएँ हो गई, एक हो गई उत्तर पश्चिमी जेट धाराएँ, दूसरी हो गई पूर्वी जेट धाराएँ। तो अब ग्रीष्म ऋतु में हिमालय के ऊपर कौन सी जेट धाराएँ हैं? उत्तर पश्चिमी जेट धाराएँ। और प्रायद्वीपीय जैसे कि पठार वाला सारा एरिया हो गया, दक्षिण भारत का एरिया हो गया, वहाँ पर कौन सी जेट धाराओं का प्रभाव है? उष्णकटिबंधीय पूर्वी जेट धाराओं का। और हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि जेट धाराएँ ही एक बड़ा कारक हैं पूरे देश में मानसून के प्रसार में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, इसका एक पॉइंट रह गया। ग्रीष्म ऋतु में तिब्बत का पठार बहुत गर्म हो जाता है, जिसके कारण पठार के ऊपर समुद्र तल से 9 किलोमीटर की ऊंचाई तक उच्च वायु दाब का क्षेत्र बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीत ऋतु की अवस्था और उसकी विशेषताएँ, इंपॉर्टेंट भी है और आसान भी। शीत ऋतु की बातें बतानी है हमने, बहुत आसान है। दिसंबर जनवरी सबसे ठंडे महीने, तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से 15 डिग्री सेल्सियस के बीच, दिन गर्म और रातें ठंडी, और हिमालय के ढालों पर हिमपात होता है। एक ही पॉइंट में चार मेन बातें। इस ऋतु में देश के उत्तरी मैदानों में पश्चिमी विक्षोभ के द्वारा बारिश होती है, जिसे स्थानीय भाषा में महावट कहा जाता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि महावट किसे कहा जाता है। जब दक्ष उत्तर भाग उत्तरी मैदानों में पश्चिमी विक्षोभ के कारण वर्षा होती है तो उसे स्थानीय भाषा में महावट कहा जाता है। इस ऋतु में देश में उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें चलती हैं, जिन्हें हम चक्रवात भी कहते हैं। इसके कारण तमिलनाडु के कुछ भागों में वर्षा होती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभारत में होने वाली मानसूनी वर्षा और उसकी विशेषताएँ। ये लास्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत में अधिकतर वर्षा मध्य जून से मध्य सितंबर केवल चार महीने होती है, इसीलिए समुंदर से चलने वाली मानसूनी पवनें इन्हीं चार महीनों में चलती हैं और वर्षा करती हैं। उसके बाद है सेकंड पॉइंट, भारत में उत्तर पूर्वी भागों में मानसूनी पवनें सबसे ज़्यादा बारिश करती हैं, जबकि मासिनराम में विश्व की सबसे अधिक बारिश होती है। ये हम बात कर रहे हैं हमारी मानसूनी वर्षा की विशेषताओं की। तीसरा है भारत में वृष्टि छाया क्षेत्र और थार मरुस्थल जैसे क्षेत्रों को छोड़कर बाकी पूरे देश में पर्याप्त मानसूनी वर्षा होती है। आपको यहाँ पर बताना होगा कि वृष्टि छाया क्षेत्र कहाँ पर है, पश्चिमी घाट पर। उसके बाद है भारत में मानसूनी वर्षा का वितरण समान नहीं है। मेघालय में 400 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है, जबकि दूसरी ओर राजस्थान और लद्दाख में 10 सेंटीमीटर से भी कम बारिश होती है। भारत में मानसूनी वर्षा की मात्रा पूर्ण रूप से निश्चित नहीं है। कभी-कभी मानसून समय से पहले भी आ जाता है और बाढ़ ला देता है, कभी बहुत देर से आता है और सूखे की स्थिति पैदा कर देता है। इस प्रकार ये सारी जो हैं हमारी मानसूनी, भारतीय मानसून की विशेषताएं हैं। तो ये सारे क्वेश्चन आई थिंक आपको समझ भी आए होंगे और आपको पेपरों में हेल्पफुल भी रहेंगे। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, have a nice day.